दोस्तो सिकाड़ा, सूपर फैमिली, सिख डोईडिया के सदसे हैं और इसलिए इन्हें इनके मजबूत शरीर, चोड़े सीर, जिल्लिदार पंग और विशाल लाल आखों के लिए जाना जाता है इस सिकाड़ा को दो प्रकारों में विभाजित किया गया है वार्सिक सिकाड़ा और आवधिक सिकाड़ा वो है जो हर साल दिखाई देते हैं और आवधिक सिकाड़ा वो है जो अपना अधिकान समय जमीन के अंदर बिताते हैं और हर एक या दो दश्कों में एक बार बाहर नि कट होने के लिए जाना जाता है नेशनल जियोग्राफिक के अनुसार इस सिकाड़ा का आकार 2.2 से 5.5 सेंटीमिटर के बीच होता है और इसकी आखें लाल सफेद या नीले रंकी हो सकती है और अगर बात करें इनकी प्रजातियों की तो इस दुनिया में इनकी लगवक 3,000 से जादा प्रजातियां पाई जाती है लेकिन क्या आपको पता है की इन सिकाड़ा का जन्म कैसे होता है अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दू कि इससे पहले मैंने बहुत से जानवरों के जीवन चक्र की प्यार देंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सिकाड़ा पूरी दुनिया में पाया जाते हैं और जब सुरज की रोशनी इन पर पड़ती है तो इनके पारदर्शी पंखों में इंद्र धनुष के रंग दिखाई देते हैं साथ इनके पंखों में इनकी न से भी दिखाई देती है प्राचिनकाल से ही लोग इसकी अद्भुत जीवन शैली से आकरशित होते रहे हैं कुछ लोग हैं जो इस सिकाड़ा की तुलना टिड़ो से भी कर देते हैं लेकिन ये दोनों प्रजातियां बहुत ही अलग है जिसमें किसी भी तरह की कोई भी समान नहीं है तो चलिए अब हम इनके जीवन चक्र के बारे में बात करते हैं दोस्तों इस प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा का मिलन होता है जैसा कि आप देख सकते हैं और इनका ये मिलन कुछ मिनट से लेकर घंटों तक चल सकता है तो जैसे ही इनके मिलन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है उसके कुछ दिनों बाद ही मादा अंडे देने की अवस्ता में आ जाती है और इस दोरान मादा अपने अंडे देने के लिए पेड़ों की पतली डंगालियों की तलाश करती है तो जैसे ही मादा के अंडे देने का समय आ जाता है उसके बाद मादा पेड़ की पतली डंगालियों में छेद बना कर उसमें अंडे देना शुरू करती है जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों आपको बता दूँ कि मादा के शरीर में एक लंबा नुकीला ओवी पोसिटर नामक एक अंगो होता है जो एक नुकीले ट्यूप की तरह होता है जिसकी मदद से ये पेड़ की डंगालियों में छेद बना लेते हैं ये सी काड़ा अपने अंडे देने के लिए पेड़ की शाखाओं में अंगिनत छेद बनाते हैं जिसमें प्रतेक छेद में 20-30 अंडे दे देते हैं और एक बार में 500 अंडे दे देते हैं जो विभिन प्रजाती के आदार पर कम या ज्यादा हो सकता है इनके अंडे बहुती छोटे होते हैं जिसकी तुलना आप चावल के दानों से कर सकते हैं तो जैसे ही ये अपने सारे अंडे दे देते हैं उसके बाद ये अंडे उसी पेड़ की शाखा में विक्सित होना शुरू करते हैं और लगभग 6-8 हफते बाद इन अंडों से निम यानि बच्चे निकलना शुरू होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं और जैसे ही ये अंडों से बाहर निकलना शुरू करते हैं उसके बाद ये तुरंद जमीन पर गिर जाते हैं इनका वजन बहुत कम होने के कारण इने चोट नहीं लगती और जैसे ही ये जमीन पर गिर जाते हैं तो ये अपने पैरों से जमीन खोद कर या छेद बना कर उसी पेड़ पौधे की जड़ों में पहुँच जाते हैं और उसमें मौजूद तरल पदार्थ को चूस कर अपना पोशन ग्रहन करते हैं दोस्तो ये वही तरल पदार्थ होता है जिसे हम कभी कभी पेड़ पौधों के तनों से रस के रूप में निकलते हुए देख लेते हैं तो जैसे ही ये जमीन के अंदर पहुँच कर पेड़ पौधों की जड़ों से रस चूसना शुरू करते हैं उसके बाद ये वैसक होने तक जमीन के अंदर ही बने रहते हैं जी हाँ दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी ये सिकाड़ा अपनी प्रजाती के आधार पर एक निम के रूप में सालों तक जमीन के अंदर ही रहता है क्योंकि इन्हें वैस कहोने में कई सालों का समय लगता है जिसमें 17 साल का एक लंबा समय भी शामिल है तो जब ये जमीन के अंदर रहकर एक लंबा समय व्यतीत करते हैं तो ये कई बार अपने शरीर की तोचा को बदलते रहते हैं और जब जब ये अपनी तोचा को बदलते जाते हैं तब तब इनका निम्फ वाला शरीर बढ़ता जाता है दोस्तो ये सारी क्रियाएं जमीन के अंदर होती है जिसके कारण इस दृश्य को देख पाना थोड़ा मुश्किल होता है तो जैसे ही ये निम्फ अपनी प्रजाती के आधार पर जमीन के अंदर अपना जीवन बिता लेते हैं उसके बाद ये जमीन में सुरंग बना कर बाहर निकलना शुरू करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये जमीन से बाहर निकल रहे हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि जब ये निम जमीन से बाहर निकल रहे होते हैं तब इनकी संख्या बहुत कम होती है लेकिन जब धीरे धीरे ये सारे बाहर निकलना शुरू करते हैं तब इनकी संख्या लाखों तक पहुंच जाती है अगर आप ध्यान से देखें तो आपको प अपना आकरी कंकाल जैसा निम्प वाला शरीर छोड़कर वैसक सिगाड़ा के रूप में उभर कर आ जाते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये अपने कंकाल वाले कवच को तोड़कर बाहर निकल रहे हैं और जैसे ही ये कवच तोड़कर बाहर निकल जाते हैं उसके बाद ये पूर्ण रूप से सिकाड़ा के रूप में ही बाहर आते हैं और अब इनके पास चमकदार पंग, लाल आखें और एक वैसक शरीर मौजूद होता है लेकिन जब ये अपने कवच को तोड़कर बाहर निकलते हैं तो शुरुवाती दोर पर इनके रंग थोड़े फीके या नाके बराबर होते हैं लेकिन एक दिन के भीतर ये अपने सारे रंग प्राप्त कर लेते हैं तो जैसे ही ये लाखों सी काड़ा अपने पूर्ण रूप में आ जाते हैं उसके बाद ये सारे मिलकर एक तेज आवाज निकालना शुरू करते हैं जिसका शूर हम सब को काफी परिशान करता है और यही वो आवाज होती है जिससे नर अपनी मादा साथी को अपनी और आकरशित करने के लिए इस्तमाल करते हैं और जैसे ही कोई मादा नर से आकरशित हो जाती है उसके बाद ये मिलन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं और एक बार फिर ये जीवन चक्र शुरू हो जाता है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि ये वही आवाज होती है जिसके कारण ये मारे भी जाते हैं क्योंकि जब ये पूर्ण रूप से बाहर आते हैं तो उसके बाद ये लगातार शोर मचाते हैं जिसके बाद जंगल में मौजूद सभी जीव जन्तू चाहे बड़ा या छोटा अपना पेट भरने के लिए इनका शिकार कर लेते हैं एक तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि जब ये सिकाड़ा लाखों की तादाद में बाहर आते हैं तो इस जंगल में इन जीवों के लिए भोजन की भरपूर मातरा मौजूद हो जाती है जिसके बाद ये पेट भर कर अपना भोजन कर लेते हैं और एक समय ऐसा भी आता है कि इन जीवों का पेट इतना भर जाता है कि न चाहते हुए भी इन्हें अपना मन मार कर वहां से जाना पड़ता है और आपको ये भी जानकर हरानी होगी कि इतनी तादाद में शिकार होने के बावजूद ये सिकाड़ा इतनी तादाद में मौजूद होते हैं जिससे ये अपने आने वाले पीड़े को आसानी से आगे बढ़ा सकते हैं अब आप में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि सिकाड़ा की आवास तो हम हर साल सुनते हैं तो ये 17 साल में एक बार का क्या चक्कर है तो आपको बता दू कि जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा था कि इसकी दो प्रजातियां होती है एक वारशिक और दूसरी आवधिक तो हर साल अपना वैस के रूप प्राप्त करने में सक्षम होती है जिसके कारण आप हर साल इनकी आवास सुन लेते हैं और अगर बात करें के जीवनकाल की तो इस सिकाड़ा का जीवनकाल 15 से 20 वर्शों का होता है जिसमें इनका ज्यातर समय जमीन के अंदर बीटता है और जमीन इन से बाहर आने के बाद यानि पूर्ण रूप से वैस को होने के बाद यह सिर्फ एक से दो वर्शों तक ही जीवित रह पाते हैं जो विभन प्रजाती के आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शितरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर आ रहे ही वीडियो या फिर डि अजर झाले बीजड़ झाले और रहे ही वीडियो यार आपको सब्सक्राइब कि वीडियो पस्याद रहे हीडिया पने कि वीडियो जोस्तों सब्सक्राइब कि अगरा ह।